क्यूं हर साल जगरनाथ 15 दिन के लिए बिमार होते हैं? एक माननेता है कि भगवान जगरनाथ का एक सच्चा भग जिसका नाम माधवदास था उन्होंने अपनी पत्नी के देहांत के बाद अपनी पूरी जिंदिगी भगवान को अरपित करने का निश्चे कर लिया भगवान जगरनाथ अपने इस सच्चे भगत को देखकर बड़े खुश होते थे और उन्होंने कई बार माधवदास को अपने दर्शन भी दिये थे परन्तु एक दिन माधवदास बिमार हो गए बिमारी के कारण उनका बदन सूखने लगा तब स्वयम भगवान ने अपने भक्त की सेवा की बाद में जब माधवदास को होश आया तब उनसे पूशा प्रभू आप तो तिरे लोग के नाथ हैं फिर आपने मेरी बिमारी को एक बारी में ही ठीक क्यों नहीं किया आपको मेरी सेवा नहीं करनी पड़ती तब भगवान ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया कि माधवदास अगर तुम इस जनम में इस दुख को नहीं भोगते तो तुम्हें अगला जनम लेना पड़ता और मैं ये बिल्कुल नहीं चाता तुम्हारे अभी भी और पंदरा दिन बचे हैं पर मैं बचा हुआ दुख मेरे उपल लेता हूँ और इसी वज़ा से भगवान आज भी पंदरा दिन के लिए हर साल बिमार पड़ते हैं